नमस्कार, मैं सुमित एक बार फिर आप सबका स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel education जानकारी के अंदर। तो आज मैं आपके सामने Du entrance MA का जो कि 2018 के अंदर हुआ था वो पेपर लेके आया हूं और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके अंदर ये हमारे कहीं आगे वाले एग्जामों के अंदर ये सभी क्वेश्चन कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। और एक ये मास्टर पेपर है, इसके अंदर आंसर भी साथ साथ दिया गया है, तो ये भी आ, किसी को चाहिए तो मेरे साथ वो टेलीग्राम चैनल पर जुड़ के ले सकता है। तो पहला क्वेश्चन देख लेना जो कि इस प्रकार है, संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा प्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित है? तो संयुक्त राष्ट्र की जो सुरक्षा प्रणाली है वो आधारित है एक सबके लिए और सब एक के लिए, यानी अगर एक के ऊपर हमला होता है तो सबके ऊपर हमला माना जाएगा और सारे राष्ट्र उसके ऊपर मिलकर कार्रवाई करेंगे। तो ये जो सुरक्षा राष्ट्र की सामूहिक प्रणाली है वो कार्य करती है एक सबके लिए और सब एक के लिए। दूसरा क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, अबुल फजल किसका संयोजन है? तो अबुल फजल जो संयोजन है वो भारतीय और पारसी पारसी दोनों विचारों का संयोजन है। तीसरा क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, 1945 में एक नई एक नई संगठन का गठन हुआ जिसे संयुक्त राष्ट्र संघ कहा गया। इसका उद्देश्य सामाजिक प्रगति और जीवन में बेहतर गुणवत्ता बहाल करना था, क्योंकि तो जो इसका बहाल करना था उसका ये लक्ष्य था। यूनाइटेड यूएन के यूएन यूनियन चार्टर ने अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा, वैश्विक गरीबी और विकास के बीच एक कड़ी के रूप में देखा गया। तो जो ये जो जो सामाजिक जो 1945 के अंदर संगठन बना था, इसका उद्देश्य था यूएन चार्टर में अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा, वैश्विक गरीबी और विकास के कड़ी के रूप में इसको समझा गया और देखा गया था। चौथा क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, संरचनात्मक क्रियात्मक यानी स्ट्रक्चर फंक्शनलिज्म किससे संबंधित है? तो जो स्ट्रक्चर फंक्शनलिज्म संबंधित है वह है विकासशील देशों से, और इसके साथ जो जुड़े हुए हैं विभिन्न थिंकर उसको जो जुड़े हुए हैं वह है आलमंड एंड बरवा। आलमंड और बरवा भी जुड़े हुए हैं इसके साथ, स्ट्रक्चर फंक्शनल अप्रोच के साथ। पांचवा क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन हॉब्स के सामाजिक समझौते के बारे में सही है? तो जो उन्होंने बताया था सभी अपने अपने ऊपर शासन करने का अधिकार को त्यागते हैं। तो जो उनका जो उन्होंने हॉब्स ने लेवियाथन बुक लिखी थी उसके अंदर उन्होंने बताया था सभी अपना जो शासन का अधिकार है वो त्याग देंगे और उसी को लेवियाथन को देंगे और वही सुप्रीम होगा और वही सारी सब चीज़ें करेगा। तो इनका सामाजिक समझौते का सिद्धांत इस प्रकार था। छठा क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, निम्नलिखित में से किसने बहुलवादी सिद्धांत दिया? तो बहुलवादी सिद्धांत के साथ जुड़े हुए हैं Robert A Dahl. Robert A Dahl ने बहुलवादी सिद्धांत दिया था। नौवां क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, निम्नलिखित में से किसे विल किमलिका ने विशिष्ट अल्पसंख्यक अधिकार करार दिया? तो जो विशिष्ट अल्पसंख्यक अधिकार करार दिया था उन्होंने भू क्षेत्रीय स्वायत्तता को। जो सेकंड है territorial authority rights, autonomy rights, तो भू क्षेत्रीय स्वायत्तता को इन्होंने विशिष्ट अल्पसंख्यक अधिकार करार दिया था।
आठवां क्वेश्चन जो कि इस प्रकार संबंधित है, निम्नलिखित में से कौन सी विचारधारा जर्मी बेंथम से जुड़ी हुई नहीं है? तो इससे जो जुड़ी हुई नहीं है उन्होंने इंडिविजुअल राइट की बात नहीं करी है। इंडिविजुअल व्यक्तिगत अधिकार अलंघनीय है, यानी इंडिविजुअल राइट are inviolable, तो इसके साथ ये नहीं जुड़े हुए हैं। वो प्रत्येक कानून की स्वतंत्रता का प्रत्येक कानून स्वतंत्रता का उल्लंघन है, ये बात कहते हैं। वो प्रकृति का अधिकार मूर्खों द्वारा द्वारा लकड़ी के मार्ग पर गमन है, तो इन्होंने प्रकृति के अधिकार को रेट्रिक नॉनसेंस भी कहा था, तो ये इससे संबंधित है। निम्नलिखित में से किसने नागरिक सद्गुण का सिद्धांत प्रस्तुत किया है? तो जो नागरिक सिविक वर्चू जो प्रस्तुत किया गया है वो डिस्कोर्स के अंदर किया गया है और ये रूसो के द्वारा डिस्कोर्स बुक के अंदर सिविक वर्चू की बात की गई है, तो रूसो इसके साथ जुड़े हैं, ये भी ये याद रखें। रूसो इससे संबंधित, लेवियाथन से संबंधित है। हॉब्स सोशल कॉन्टेक्ट के हमारे जो विभिन्न थिंकर हैं उनको भी याद रखें। हॉब्स, लॉक, रूसो और डिस्कोर्स के साथ भी जुड़े हुए हैं, the discourse के साथ जुड़े हैं रूसो और रिपब्लिक पुस्तक के साथ जुड़े हुए हैं प्लेटो। तो दसवां क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, विश्व राजनीति की विश्व राजनीति की वेस्टफेलिया संधि किस पर बल दिया गया है? तो जो विश्व राजनीति में वेस्टफेलिया संधि है उसके अंदर इन तीनों के ऊपर ही बात की गई है, संप्रभुता की, भूक्षेत्रता की और स्वायत्तता की। तो इन तीनों से इससे संबंधित है, तो इसका आंसर ए बी सी तीनों सही है। ग्यारहवां क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, भूमंडलीकरण के विवाद के संदर्भ में परिवर्तनवादियों की क्या स्थिति है? तो जो परिवर्तनकारियों की स्थिति है वो है भूमंडलीकरण के कारण राज्य के संदर्भ में या तो थोड़ा मजबूत हो गया या फिर थोड़ा कमजोर हो गया। तो भूमंडलीकरण के संदर्भ में, ग्लोबलाइजेशन के संदर्भ में जो कहा जाता है, या स्टेट थोड़ा मजबूत हो गया है या फिर स्टेट के अंदर थोड़ा कमजोर हो गया है, इसी से संदर्भ में है भूमंडलीकरण के संदर्भ में परिवार परिवर्तनवादियों की स्थिति। बारहवां क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, निम्नलिखित में से कौन सोशल ऑडिट सामाजिक अंकेकरण का उदाहरण है? तो सामाजिक अंकेकरण का उदाहरण आरटीआई है, आरटीआई सामाजिक अंकेकरण से जुड़ा हुआ है, राइट आंसर आरटीआई। तेरहवां क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, निम्नलिखित में से कौन लोक निर्माण संबंधित मॉडल नहीं है? तो लोक निर्माण से संबंधित नहीं है, रूपांतरण मॉडल है। इलीट थोड़ी कहीं ना इलीट थ्योरी कहीं ना कहीं जनता के साथ जुड़ी हुई है, रैशनल मॉडल भी जुड़ा हुआ है, इंस्टीट्यूशनल मॉडल भी जुड़ा हुआ है, लेकिन जो रूपांतरण मॉडल है इसका लोक नीति से कोई संबंध नहीं है। चौदहवां क्वेश्चन, आइसिया बर्लिन ने अपने निबंध टू कॉन्सेप्ट ऑफ लिबर्टी में किस तरह की स्वतंत्रता को न्यायोचित ठहराया? तो इन्होंने ठहराया था नकारात्मक स्वतंत्रता को, इन्होंने ठहराया था उचित। और इनकी बुक को याद रखें, टू कॉन्सेप्ट ऑफ लिबर्टी, ये जो आइजिया बर्लिन की बुक है टू कॉन्सेप्ट ऑफ लिबर्टी, ये अभी पीछे एग्जाम में ही पूछी गई थी, तो इस बुक को अच्छी तरीके से एक बार याद रखें और कई एग्जाम में पूछ लिया जाता है। और ये नकारात्मक स्वतंत्रता के बहुत बड़े पक्षधर हैं इजिया बर्लिन।
अगला क्वेश्चन जो कि मैचिंग से संबंधित है, इसको मैच करना था हमें। प्लेटो है, प्लेटो जुड़े हुए हैं इमोय लॉस के साथ, माफ कीजिएगा, और जो रूसो हैं वो जुड़े हुए हैं इमाइल बुक नामक बुक्स के साथ, जे एस मिल जुड़े हुए हैं subject the subject of women, और रॉल्स जुड़े हुए हैं the the law of people. तो ये इस प्रकार से इसका सम्मेलन था। सोलह क्वेश्चन भी है जो कि इससे संबंधित है, हमें इसको भी मैचिंग करना है। तो थ्यूसीडाइडस जुड़े हुए हैं द फिलोसिपियन फिलोपेनेशियन वॉर के साथ, मार्गेनथाउ जुड़े हुए हैं politics among nation, Kenneth Ball जुड़े हुए हैं थ्योरी ऑफ इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, और मैकावली जुड़े हुए हैं द प्रिंस के साथ। देख लें एक बार मैकावली को भी, द प्रिंस के अंदर उन्होंने बताया था कि राजा को कैसा होना चाहिए, चतुर होना चाहिए। और थ्यूसीडाइडस की बुक थी थर्टी ईयर क्राइसिस, और जो पॉलिटिक्स अमंग नेशन, इसी के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विश्व राजनीति की शुरुआत मानी जाती है। और मार्गेनथाउ जुड़े हुए हैं structure functional structure structure approach के साथ इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर। अगला क्वेश्चन जो कि इस प्रकार इसका भी सुमेलन करना था हमें, तो इसको देख लेते हैं एक बार। पहले का तीसरा है, यानी कि ऑटो वॉन बिस्मार्क जुड़े हुए राजनीति संभावित कला है। उसके बाद जो सेकंड है, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, ये बहुत बड़ा बहुत इंपॉर्टेंट कथन है राजनीतिक राजनीति के अंदर। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, man is a social animal, तो ये अरस्तु जुड़े हुए हैं इसके साथ। और जो तीसरा है वो जुड़ा हुआ है राजनीति किसने और कब और कैसे ये जुड़े हुए हैं, हैरोल्ड हैरोल्ड लासवेल। ये क्वेश्चन याद रखें, राजनीति किस किससे क्या और कब कैसे पाया जाता है, ये हैरोल्ड लासवेल के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया था। राजनीतिक एक, राजनीति एक साथ सम्मान सामंजस्य करने की सम, सम, क्षमता है, तो ये जुड़े हुए हैं इसके साथ, हन्ना आरेंट जी इसके साथ जुड़ी हुई हैं। अगला क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, चार वेदों में से किसने अपने गीत में इंद्र के महत्व को प्रस्तुत किया? तो इंद्र के महत्व को जो प्रस्तुत होता है वो ऋग्वेद के अंदर इंद्र के महत्व को प्रस्तुत किया गया है। संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा यूएन की सरकारी नीति में कब जेंडर मुख्य धारा को जोड़ा गया? तो जो जेंडर को जोड़ा गया था ये 1980 के अंदर संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा जोड़ा गया था। बीसवां क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, चौदहवां सार्क सम्मेलन दो हज़ार सात में नई दिल्ली में आयोजित किया गया था, जिसमें मुख्य रूप से तो जो नई दिल्ली में आयोजित किया गया था इसके अंदर अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्रीय कनेक्टिविटी पर बल दिया गया था। और अब तो ये ऐसा क्वेश्चन आएगा नहीं, लेकिन आप याद रखें फिर भी, और जो अगला कॉन्फ्रेंस सार्क का होने वाला है उसको याद रखें। इक्कीसवां क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, Kabir is as consider as a political theorist because, तो जो कबीर जो पॉलिटिकल थिंकर माने जाते हैं वो इसलिए माने जाते हैं कि उन्होंने जन्म आधारित प्रश्न पर सवाल उठाया है। ही क्वेश्चन बर्थ बेस्ड आइडेंटिटी, तो इसी के कारण कबीर को राजनीतिक सिद्धांतकार माना जाता है, क्योंकि उस समय हम देखा देखते हैं कि कई जाति जातीय आधार पर जो लोगों का समाज में वर्गीकरण है उसके आधार पर उनका भेदभाव होता है, उसके उसी को एक लेकर उन्होंने जन्म आधारित पहचान के ऊपर प्रश्न चिन्ह उठाने का काम किया है कबीर ने। इतिहास से संबंधित भौतिकवादी विचारधारा के अनुसार इतिहास, तो इतिहास से संबंधित भौतिकवादी विचारधारा के अनुसार इतिहास मनुष्य का सर्जन है जो अनुभाविक विधि का विषय है, तो इसका ये आंसर सही है।
तेईसवां क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, who among the following is the father of liberalism. तो लिबरलिज्म के फादर कहा जाते हैं लॉक, जॉन लॉक को लिबरलिज्म का फादर कहा जाता है और ये अनुभववाद से भी जुड़े हुए हैं, इसको भी याद रखें। हॉब्स तो हमने देखा था इनकी बुक लेवियाथन, द डिस्कोर्स, इनकी बुक रूसो की बुक द डिस्कोर्स और मैकावली जो जुड़े हुए हैं प्रिंस नामक पुस्तक के साथ। तो ये इस प्रकार से ये सभी थिंकर थे। निम्नलिखित में से कौन उत्तर औपनिवेशिक सिद्धांतकार नहीं है? तो जो उत्तर औपनिवेशिक सिद्धांत नहीं है, चार पार्थव चार्ट हैं, सुदीप्ता चटर्जी भी, सुदीप्ता कविराज भी हैं, होमी के भाभा भी हैं, लेकिन जो कार्ल मार्क्स हैं ये कम्युनिस्ट थिंकर हैं, तो ये उत्तर औपनिवेश औपनिवेशिक सिद्धांत से नहीं जुड़े हुए हैं। पच्चीसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा गुफा वृत्तांत को प्रस्तुत करता है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये अभी यूजीसी नेट के अंदर ही पूछा गया था कौन जुड़े हुए हैं, तो ये प्लेटो जुड़े हुए हैं गुफा सिद्धांत के साथ। तो ये पच्चीसवां क्वेश्चन था। छब्बीसवां क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, आधुनिकीकरण सिद्धांत का केंद्रीय मान्यता क्या है? तो जो आधुनिकी सिद्धांत है वो कहता है कि सभी सभी समाज को उसी मार्ग का अनुसरण करना चाहिए जिससे आधुनिक पश्चिमी राज्य ने आधुनिक बनने के लिए अपनाया गया था। तो मॉडलिस्ट मॉडलाइजेशन थ्योरी ये कहते हैं कि जो वेस्टर्न वर्ल्ड ने जो सिद्धांत अपनाए, जो अनुसरण किया, उसी को अपना के और देश के अंदर भी आधुनिकीकरण की प्रक्रिया आ सकती है। सत्ताईसवां क्वेश्चन जो किस प्रकार है, South the South Asia Free Trade Association SAFTA सफल नहीं रही क्योंकि, तो जो ये सफल नहीं रही है इसके अंदर प्रमुख कारण है पहला और तीसरा इसका प्रमुख कारण है देश में सीमित निर्यात के आधार पर और राजनीतिक अड़चन के आधार पर। द्विपक्षीय समझौता का अभाव भी है इसके अंदर, लेकिन ये कहीं ना कहीं माना जाता ही है, लेकिन जो मुख्य तौर पर जो इसकी कमी रही है वो है देश के अंदर सीमित निर्यात और राजनीतिक अड़चन के कारण। यानी इसका जो सही आंसर है फर्स्ट एंड थर्ड इसका सही आंसर है, यानी ऑप्शन नंबर ये इसका सही आंसर है। सिंधु जल समझौता, तो सिंधु जल समझौता के बारे में याद रखिए 1960 के अंदर हुआ था और इसके अंदर भारत को किस नदी के ऊपर अधिकार प्राप्त है? तो भारत को जिस नदी के ऊपर अधिकार प्राप्त है सतलज, व्यास और रावी, इस तीन नदी के ऊपर भारत को अपना अधिकार प्राप्त है। 1960 के अंदर हुआ था भारत और पाकिस्तान के बीच सिंधु नदी समझौता, और जो पाकिस्तान को अधिकार प्राप्त है वो चेनाब चेनाब, झेलम और सिंधु नदी के ऊपर पाकिस्तान को अधिकार प्राप्त है। अगला क्वेश्चन जो किस प्रकार है, इकबाल की समाज की विचारधारा है। तो ये जो इकबाल ने जो समाज की विचारधारा दी है वो ट्रांसनेशनल यानी परराष्ट्रीय है। मार्शल योजना का आश्रय है, तो मार्शल योजना जो संबंधित थी वो थी पश्चिमी यूरोपीय देशों के अर्थव्यवस्था के पुनरुद्धार, यानी उनका उत्थान द्वारा करना, रिकंस्ट्रक्शन करना, उनकी रीबिल्डिंग करना, जो वेस्ट, जो उस टाइम सेकेंड वर्ल्ड वॉर के कारण जो ध्वस्त हो गई थी उनकी इकोनॉमी, तो उससे संबंधित था ये। इकतीसवां क्वेश्चन जो किस प्रकार है, लंबे समय के लिए यह सभी के हित में होगा कि यह भूल जाए कि देश में कुछ भी बहुसंख्यक या अल्पसंख्यक जैसा कुछ होता है या बस भारत है और केवल भारत एक समाज है। संविधान सभा के वाद विवाद में किसने कहा? तो ये कहा था सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने कहा था। और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इनके जो वक्तव्य है, क्योंकि ये अभी पीछे एग्जाम में पूछा गया था 2019 या 20 के एग्जाम के अंदर, तो इसको एक बार अच्छी तरीके से आप देख लें और इसको समझ लें। अगला क्वेश्चन जो कि बत्तीसवां है, भारत का काली काला पानी और सुस्ता भूक्षेत्र किसके साथ जुड़ किसके साथ है? तो ये नेपाल के साथ जुड़ा हुआ है। भारत का विवाद, भूक्षेत्र का विवाद नेपाल के साथ, काला पानी और सुस्ता। उत्तर वेस्टफेलिया व्यवस्था में राज राज्य स्वायत्तता को चुनौती दी गई है क्योंकि, तो जो राज्य स्वायत्तता को चुनौती दी गई है इसके कारण दी गई है, इससे अधिक स्वतंत्रता, इससे अधिक स्वतंत्र विश्व राष्ट्रीय सरकार को विस्तृत बहुराष्ट्रीय सहयोग व सामान्य समन्वयपूर्ण को समानता घरेलू उद्देश्यों प्राप्त करने के लिए किया जाता है, तो ये इस कारण इसको चुनौती दी गई है। चौंतीसवां क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, निम्नलिखित में से निम्न में से कौन नकारात्मक और सकारात्मक शांति के प्रमुख सिद्धांतकार हैं? तो नकारात्मक और सकारात्मक शांति के पक्षधर हैं जोहेन गेल्टांग। तो जोहेल गेल्टांग जुड़े हुए हैं नकारात्मक और सकारात्मक स्वतंत्रता के स्वतंत्रता। जॉन डीवी को याद रखें, बी आर अंबेडकर के गुरु थे और doctor B R B R Ambedkar ji के गुरु थे जॉन डीवी। और एम के गांधी का तो आपको पता ही है, हिंद स्वराज इनकी प्रमुख पुस्तक है। और भारतीय राजनीति, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के अंदर जो इनका योगदान था, जो विभिन्न आंदोलन उन्होंने किए, वो उनको याद रखें। निम्नलिखित में से कौन बहुमत का अत्याचार, tyranny of majority, tyranny of majority के साथ जुड़े हुए हैं? मिल। टायरोनी ऑफ मेजोरिटी जो इन्होंने बताया था, मिल इसके साथ जुड़े हुए हैं, टायरोनी ऑफ मेजोरिटी के साथ। छत्तीसवां क्वेश्चन जो किस प्रकार है, निम्नलिखित में से कि निम्नलिखित में से कौन शक्ति संबंधित तीसरे डायमेंशन यानी त्रिपक्षीय परिवेश की बात करता है? तो इन्होंने बात करी है स्टीवन लुकस, इसको याद रखें, ये क्वेश्चन पूछा गया है यूजीसी नेट के अंदर भी। तो इन्होंने बताया था कि तीन प्रकार की शक्ति होती है, एक आइडियोलॉजी, एक नॉन आइडियोलॉजी और एक, एक डिसीजन, डिसीजन नॉन डिसीजन माफ कीजिएगा। इनका जो तीन था, एक था डिसीजन, डिसीजन के आधार पे, और एक था इन्होंने बताया था नॉन डिसीजन, नॉन डिसीजन इन्होंने, और एक बताया था आइडियोलॉजी, आइडियोलॉजी। ये तीन इन्होंने बताया था कि जो आ, आ, शक्ति के डायमेंशन है, तीन इन्होंने बताए थे स्टीवन लुकस ने। सैंतीसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन द राइट ऑफ मैन उन्नीस सौ इकहत्तर, तो राइट ऑफ मैन के साथ जुड़े हुए हैं थॉमस पेन, इनकी पुस्तक थी थॉमस पेन की। अगला क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, निम्नलिखित में से कौन the high caste Hindu women पुस्तक के लेखक है? तो जो हाई कास्ट हिंदू वुमेन की लेखिका थी वो पंडिता रमाबाई थी। इन्होंने the high caste Hindu women नामक पुस्तिका लिखी थी। और पंडिता रमाबाई के बारे में याद रखें, इन्हें पंडिता की उपाधि इसलिए दी गई थी, ये पीछे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था कि इन्हें पंडिता की उपाधि क्यों दी गई थी, तो इन्हें पंडिता की उपाधि दी गई थी, इन्हें संस्कृत का एक स्कॉलर होने के कारण इन, इनको ये पंडिता की उपाधि दी गई थी। उनतालीसवां क्वेश्चन जो किस प्रकार है, The policy of structural adjustment was initially mooted by, तो ये आईएमएफ और विश्व बैंक द्वारा स्ट्रक्चरल संरचनात्मक संयोजन की नीति शुरुआत की गई थी आईएमएफ व विश्व बैंक द्वारा। चालीसवां क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, मैचिंग से संबंधित है, तो इसको मैचिंग कर लेते हैं। जे एस मिल जुड़े हुए हैं अनुपातिक प्रतिनिधित्व के साथ जुड़े हुए हैं, और जो शुम्पीटर है वो जुड़े हैं लोकतंत्र एक पद्धति के रूप में, तीसरा इसके साथ जुड़े हुए हैं। और जो रॉबर्ट डोहेल हैं, रॉबर्ट डहल जुड़े हुए हैं, रॉबर्ट डहल जुड़े हैं प्रबोधन का काल के साथ, और कोहेन जुड़े हुए हैं विमर्शी लोकतंत्र के साथ। तो इसको एक बार देख लें, इस प्रकार इसका मैचिंग है। इकतालीसवां क्वेश्चन जो किस प्रकार है, थोड़ा ये डिफिकल्ट टाइप का क्वेश्चन था, तो मैं इसको आपको छोड़ देता हूँ, आप यहाँ पे इसको मैचिंग कर लें, एक बार देख लें अच्छी तरीके से। तो इसका मैचिंग था ये, इस प्रकार इसका मैचिंग था, आप इसको मैचिंग कर लें आराम से। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको देख लेते हैं। ये सारे सिद्धांत जुड़े हुए हैं पावर के, पावर के कॉन्सेप्ट के साथ। तो जो पहला है शक्ति एक केशिका के रूप में, ये जुड़े हुए हैं इसके साथ मिशेल फूको, शक्ति एक केशिका के रूप में, और बी जो सा, शक्ति सामूहिक क्रिया द्वारा उदित प्रकृष्ट क्षमता इन्हेंसमेंट कैपेसिटी के साथ जुड़े हुए हैं, इन्हेंसमेंट कैपेसिटी, तो ये हन्ना आरेंट इसके साथ जुड़ी हुई हैं। और जो शक्ति वैधता का प्रकार, तो वैध परिधिकार, तो इसका जुड़े हुए हैं मैक्स वेबर। शक्ति हेजेमनी, हेजेमनी के कॉन्सेप्ट याद रखें, एंटोनियो ग्रामशी ने दिया था। एंटोनियो ग्रामशी की जो बुक थी प्रिजन नोटबुक, इसके अंदर उन्होंने हेजेमनी का कॉन्सेप्ट दिया था। और ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन था कि इसको लेखक के साथ जोड़ना था, तो इसको जोड़ लेते हैं। ए का सेकंड था तो विष्णु गुप्ता जुड़े हुए हैं अर्थशास्त्र के साथ, और बी का सेकंड, बी का थर्ड कालिदास जुड़े हुए हैं रघुवंशम के साथ, और जो तीसरे का फोर्थ यानी भरत हरि जुड़े हुए हैं नीतिशास्त्र के साथ, और चौथे का बाणभट्ट जुड़े हुए हैं हर हरिश्चरिता के साथ। तो ये इस प्रकार से इसका मेल था, आप यहाँ नीचे देख सकते हैं। मार्क्सवाद में मौजूद द्वंद्वात्मक डायलेक्टिक का क्या अर्थ है? तो मार्क्स में जो द्वंद्वात्मक की बात की गई है वो को एग्जिस्टेंस ऑफ कंट्राडिक्शन, विरोधाभासों का विरोधाभासों के बीच सह अस्तित्व को बताया गया है एक डायलेक्टिक के माध्यम से। पैंतालीसवां question, a theory of justice में जॉन रॉल्स ने कोशिकीय प्राथमिकता लेक्सिकल प्रायोरिटी के सिद्धांत दिया है, जिसमें तो लेक्सिकल प्रायोरिटी का जो उनका सिद्धांत था उसके अंदर बताया है, तो उन्होंने इन दोनों को बताया था। सबसे पहले स्वतंत्रता सिद्धांत को समानता सिद्धांत के ऊपर प्राथमिकता दी गई है, और सेकंड अफसरों की निष्पक्षता समानता के सिद्धांत को हीनतम व्यक्ति को लाभ से अधिक महत्व देने के सिद्धांत, तो इन पर इस प्रकार से उन्होंने इन दोनों को प्रायोरिटी दी थी। छियालीसवां क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, किसने कहा कि उदारवाद अंतर्राष्ट्रीय मामलों के संदर्भ में असहाय है? तो ये कहा था स्टैनले हॉफमैन ने कहा था कि उदारवाद अंतर्राष्ट्रीय मामलों के संदर्भ में एक असहाय है। पंडिता रमाबाई के राजनीतिक विचारों में बहुत सारा संयोजन है, तो जो इनके जो विचार में संयोजन है वो हिंदू धर्म, नारीवाद और जाति के रूप में बहुत सारा संयोजन है।
अड़तालीसवां क्वेश्चन, रामा रामानुज निम्न में से किससे संबंधित है? तो रामानुज जुड़े हुए हैं वैष्णव धर्म के साथ। मेकावली एक आधुनिक दार्शनिक है क्योंकि मेकावली ने अपने उस मेकावली उसके अपने लेखन में राष्ट्रवाद से जुड़ी संवेदना दिखाई पड़ती है। तो राष्ट्रवाद की संवेदना के कारण ही इनको आधुनिक विचारक कहा जाता है। और और एक और चीज़ था, इन्होंने नैतिकता को, धर्म और धर्म को और नैतिकता की विचार, धर्म और जो उस समय जो चल आ रही थी उसको पृथक करने का काम किया था, इसलिए भी उनको कहा जाता है कि ये आधुनिक लेखक माने जाते हैं। रामाबाई ने स्वयं को परिवर्तित किया, तो रामाबाई ने स्वयं को परिवर्तित किया था ईसाई धर्म में। आप खुद देख सकते हैं रामाबाई से रिलेटेड कितने सारे क्वेश्चन इस एग्जाम के अंदर पूछे गए हैं, क्योंकि रामाबाई जो अभी हमारी भारतीय राजनीतिक विचारक के अंदर नई थिंकर जुड़ी गई हैं, तो एक कौतूहल होता है, एक उत्साह होता है कि नए थिंकर के बारे में हम पढ़ नहीं पाते हैं ज़्यादा, तो इनसे क्वेश्चन पूछा जाए और फंसाया जाए। तो आप भी इसको याद रखें, राम पंडित रामाबाई के बारे में जरूर पढ़ के जाएँ पेपर के अंदर, क्योंकि इनसे रिलेटेड काफ़ी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। राजुका की नियुक्ति और अशोक द्वारा किस कार्य के निष्पादन के लिए किया गया? तो राजुका की नियुक्ति गई थी कि न्यायिक कार्य, जुडिशियल फंक्शन के लिए राजुका की नियुक्ति की गई थी। निम्नलिखित में निम्नलिखित भारतीय संविधान के अनुच्छेद में कौन जम्मू कश्मीर को देश के अन्य राज्य से स्वायत्तता प्रदान करता है? तो ये 370 था, जो कि अब हटा दिया गया है। ये 2018 का पेपर है, जो कि 2019 के अंदर 5 अगस्त 2019 को हटा दिया गया है, धारा 370 अनुच्छेद 370, और जे एंड के अब यूनाइटेड टेरिटरी यानी यूनियन टेरिटरी ही रह गई है बस। अब वासेनार व्यवस्था के अंतर्गत किस चीज़ के निर्यात में पारदर्शिता लाने की कोशिश की गई? तो जो इसके अंदर कोशिश की गई थी सभी चीज़ें इसके अंदर, परंपरागत अस्त्र, दोहरे प्रयोग वाली सामग्री, छोटे अस्त्र और हल्के हथियार और सैन्य एयरक्राफ्ट, ये तीनों चारों चीज़ें इसके अंदर लाने की कोशिश की गई थी। आधुनिक भारतीय राजनीतिक चिंतन इसलिए आधुनिक है क्योंकि, तो जो आधुनिक राजनीतिक भारतीय चिंतन इसलिए राजनीतिक है क्योंकि इसने समानता, स्वतंत्रता जैसे आधुनिक विचारों ने समानता, स्वतंत्रता जैसे आधुनिक विचार आधुनिक विचारों ने इन विचारकों को प्रभावित किया। तो इसी कारण जो भारतीय राजनीतिक चिंतन है वो आधुनिक कहलाता है, क्योंकि इसको जो समानता और स्वतंत्रता जैसे आधुनिक विचार हैं, इसके जो विचारक थे इससे प्रभावित थे। पचपनवा क्वेश्चन जो किस प्रकार है, protection of civil rights act 1955 में अप्रभावशीलता ने किस नए एक्ट के निर्माण के लिए 1980 के अंत को अंत में प्रोत्साहित किया? तो ये है अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति से संरक्षण से एक्ट से संबंधित, इसी के कारण ये प्रभावित हुआ था। छप्पनवा क्वेश्चन जो किस प्रकार है, आइजिया बर्लिन की स्वतंत्रता संबंधित संकल्पना को देखें तो निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो जो इससे संबंधित नहीं है, राज्य केवल व्यक्ति को सकारात्मक स्वतंत्रता प्रदान करता है, तो ये आइजिया बर्लिन के स्वतंत्रता संबंधित संकल्पना के कथन में सही नहीं है।
वाशिंगटन सहमति, वाशिंगटन कंसेंसस शब्दावली को एक अन्य तरीके से कैसे प्रभावित परिभाषित किया जा सकता है? तो जो ये इसको परिभाषित किया जाता है वाशिंगटन कंसेंसस को, ये किया जाता है नव उदारवाद तथा आधुनिकीकरण के रूप में विकास के मॉडल पर प्रभाव मॉडल पर आधारित, जिसमें स्थायित्व, निजीकरण और उदारीकृत होने की होने के प्रति चाह थी। तो ये इस रूप में वाशिंगटन कंसेंसस को कहा जाता है। 58 क्वेश्चन जो किस प्रकार है, निम्नलिखित में से कौन सा मार्क्सवाद से संबंधित सत्य है? तो मार्क्सवाद से संबंधित जो सत्य है वो बी और डी है, यानी पूंजीवाद के अंतर्गत मुक्ति के लक्ष्य को हासिल करना असंभव है। ये मार्क्सवादी विचारक पूंजीवाद को कहीं ना कहीं खत्म करने की बात करते हैं और पॉलिट्रेट और सर्वहारा वर्ग के बीच जो जो वो होता है उसको क्रांति द्वारा हटा के ही पूंजीवादी समाज पूंजीवादी समाज को खत्म करने की बात करते हैं। पूंजीवाद वह प्रणाली है जिसमें उत्पादित शक्तियां अपने शीर्ष पर पहुंचती है। तो इसका आंसर ए ए और बी था, यानी ये भी सही बात है कि पूंजीवाद में जो प्रणाली होती है इसमें उत्पादित शक्ति अपने शीर्ष पर पहुंचती है। उनसठ उनसठवां क्वेश्चन ये था कि भारत द्वारा संविधान के प्रावधान को जिस देश से लिया गया है उसकी सूची के साथ हमें सुमेलित करना था। तो इसका जो सुमेलन था वो इस प्रकार था, न्यायिक समीक्षा ली गई है यूएसए के यूएसए के संविधान से, राज्य के नीति निर्देशांत लिए गए आयरलैंड से, मौलिक माफ कीजिएगा मौलिक चार्टर ये भी अच्छा दो दो बार आ गया यूएसए, तो इसका ऐसा ही था, यूएसए भी मौलिक अधिकार भी यूएसए से लिया गया है और स्वतंत्रता स्वतंत्रता समानता और बंधुत्व का जो नारा लिया गया था फ्रांस से लिया गया था। तो इस प्रकार इस, इसका मेल था। एक बार आप अच्छी तरीके से देख लें इसको। साठवां क्वेश्चन जो किस प्रकार है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो जो सत्य नहीं है वो इसमें इस प्रकार था, रॉल्स ने भेदमूलक सिद्धांत को अफसरों की निष्पक्षता समानता के ऊपर वरीयता दिया, तो ये सत्य नहीं है। अगला क्वेश्चन जो कि संबंधित है, भारत ने व्यापक आर्थिक पाटन समझौता पर हस्ताक्षर किसके साथ किया? तो भारत ने जो समझौते पर हस्ताक्षर किया था वो सिंगापुर और जापान के साथ किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बासठवां इस प्रकार है, मार्क्सवादी दर्शन में उत्पादन प्रणाली को समानता दिखाया जाता है। तो उत्पादन प्रणाली को दिखाया जाता है उत्पादन की शक्तियां और उत्पादन के संबंध के रूप में इसको दिखाया जाता है। सप्तांग थ्योरी, सप्तांग राज्य के सप्तांग सिद्धांत को प्रस्तुत किया, तो सप्तांग थ्योरी जुड़ा हुआ है काली, माफ कीजिएगा, सप्तांग थ्योरी के साथ जुड़े हुए हैं कौटिल्य, कौटिल्य जिसमें अमात्य और जिन्होंने अलग अलग सात अंग बताए थे सरकार कैसे कार्य करती है राज्य की, तो उसके संदर्भ में ही ये कौटिल्य से जुड़े हुए हैं। किस विचारधारा के अंदर राज्य को एक अनावश्यक शत्रु के रूप में माना जाता है? तो जो इस अनावश्यक शत्रु के रूप में माना जाता है वो अराजकतावादी विचारधारा के अंदर इसको अनावश्यक शत्रु के रूप में माना जाता है। नकारात्मक स्वतंत्रता को उसकी प्रयोग करने परिस्थितियों से अलग करके देखना चाहिए, यह कथन किसने कहा? नकारात्मक स्वतंत्रता को उसकी प्रयोग करने प्रयोग करने परिस्थिति से अलग करके देखना चाहिए, तो ये आइजिया बर्लिन ने ये बात कही थी।
नेहरू एक सेकुलरिस्ट थिंकर के रूप में जाने जाते हैं क्योंकि उनका जो मानना था, क्योंकि उनका विश्वास था कि राज्य को किसी भी धर्म के साथ समर्थन नहीं करना चाहिए। तो वो राज्य के जो राज्य को सब किसी भी ना धर्म का समर्थन करना चाहिए, ना ही उसका विरोध करना चाहिए। इसी कारण उन्हें एक राजनीतिक राजनीतिक सेकुलर चिंतक कहा जाता है। साम्राज्यवाद पूंजीवाद का उच्चतम या अंतिम चरण है। तो ये कोटेशन बहुत फेमस है, ये लेनिन ने कही थी ये बात कि समाजवाद पूंजीवाद का अंतिम चरण है, लेनिन के साथ जुड़े हुए थे। निम्नलिखित में से कौन परिक्रियात्मक न्याय के सिद्धांत से जुड़ा सिद्धांतकार है? तो ये रॉबर्ट नॉजिक जुड़े हुए हैं परिक्रियात्मक न्याय के साथ। निम्नलिखित में से कौन नकारात्मक स्वतंत्रता के विचार का प्रथम आधुनिकारिक सिद्धांत माना जाता है? तो ये जो प्रथम आधुनिक आधुनिक कारक माने जाते हैं वो हॉब्स माने जाते हैं नकारात्मक स्वतंत्रता के सिद्धांतकार। सेवेंटी क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, निम्नलिखित में से किसने चुनावी पद्धति व दलीय पद्धति के बीच संबंध के नियम प्रतिपादन किए? तो ये चुनावी पद्धति के साथ जुड़े हुए हैं डुवर्जर, इन्होंने इन्होंने ही चुनावी पद्धति और दलीय पद्धति के ऊपर कार्य किया है। प्राकृतिक कानून की परंपरा को सर्वप्रथम आधुनिक करने का श्रेय किसे जाता है? तो ये प्राकृतिक कानून को प्राकृतिक कानून को सर्वप्रथम आधुनिक करने का श्रेय जाता है हॉब्स को। निम्न में से कौन सा सक्षमता उपागम कैपेबिलिटी अप्रोच के साथ जुड़े हुए हैं? अमर्त्य सेन, माफ कीजिएगा, हाँ, अमर्त्य सेन और मार्थस नुस्बम। तो ये अमर्त्य सेन जुड़े हुए और नुस्बम जुड़े हुए हैं कैपेबिलिटी अप्रोच के साथ, सक्षमता उपागम के साथ। निम्नलिखित में से किसने प्राचीन ग्रंथ अर्थशास्त्र को खोजने का श्रेय जाता है? तो प्राचीन ग्रंथ अर्थशास्त्र को खोजा था आर आर सामा शास्त्री जी ने इसको खोजा था। चौहत्तरवां क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, निम्नलिखित में से कौन विश्व व्यवस्था सिद्धांत के प्रणेता है? तो ये क्वेश्चन दो हज़ार अभी इक्कीस के, दो हज़ार इक्कीस के यूजीसी नेट के एग्जाम में पूछा गया था, विश्व व्यवस्था सिद्धांत के कौन जुड़े हुए हैं? तो ये जुड़े हुए हैं एमेनुअल वेरेस्टीन। तो एमेनुअल वेरेस्टीन जुड़े हुए हैं विश्व व्यवस्था सिद्धांत के साथ, इनको याद रखें। और ये आंद्रे गुटर फ्रैंक भी जुड़े हुए हैं नहीं इसी सिद्धांत के साथ, लेकिन उनका इन्होंने जो सेमी पेरिफेर और उनका कॉन्सेप्ट दिया था, कार्ल मार्क्स जुड़े हुए हैं कम, कार्ल मार्क्स जुड़े हैं कम्युनिस्ट विचारधारा के साथ, तो इनको याद रखें। पिछहत्तरवां क्वेश्चन जो किस प्रकार है, एनटीपीटी और सीटीबीटी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो भारत ने ना तो एनटीपीटी पे साइन किया है और ना ही इसकी पुष्टि की है, तो ये सही है। भारत ने सीटीबीटी पर हस्ताक्षर किए हैं किंतु परंतु किंतु किया परंतु उसे अब तक पुष्टि नहीं किया है। नहीं, भारत ने इसके सीटीबीटी पर साइन किया है, उसकी पुष्टि भी भारत करता है, तो ये गलत है। तो पहले इसका सही है, तो इसका ये आंसर सही है। उन्नीस सौ उनहत्तर में कांग्रेस पार्टी में हुए विभाजन में कौन सी दो पार्टियां बनी? तो जो उन्नीस सौ इकहत्तर में उन्नीस सौ उनहत्तर में जो कांग्रेस पार्टी का विभाजन होता है उसके अंदर कांग्रेस ओ और कांग्रेस आर उस टाइम बनी थी। सतहत्तरवां क्वेश्चन जो किस प्रकार है, शास्त्रीय मार्क्सवाद के आधार आधार का अर्थ है। तो जो शास्त्रीय मार्क्सवाद है उसका जो क्लासिकल जो मार्क्सिज्म है उसका आधार है इकोनॉमी यानी आर्थिकी उसका आधार है। सैमुअल पी हंटिंगटन ने किस समय लोकतंत्र के तीसरे लहर का प्रयोग किया? तो ये सैमुअल पी हंटिंगटन ने सत्रह सौ उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ नवासी तक के बीच को लोकतंत्र के तीसरे लहर के रूप में वर्णन किया है। वी आर मेहता के अनुसार कौटिल्य ने किस तरह के विजन प्रदर्शित वी आर मेहता के अनुसार कौटिल्य के किस तरह विजन प्रदर्शित होती है? तो ये व्यवहारवादिक प्रैग्मेटिक के द्वारा विजन प्रदर्शित होती है। निम्नलिखित में से कौन सी राजनीतिक कृति जे एस मिल ने नहीं लिखी है? तो जो उन्होंने नहीं लिखी है vindication of right of women, ये लिखी है मैरी वॉस्टनक्राफ्ट ने, तो ये इससे संबंधित नहीं है, सब्जेक्शन ऑफ वुमेन से संबंधित है, ऑन लिबर्टी से संबंधित है, condition of the representative government से भी जे एस मिल संबंधित है। इनकी ये बहुत ज़्यादा फेमस फेमस बुक हैं, इनको याद रखें। एक मिनट, तो माफ़ कीजिएगा वो आगे हो गया था। इक्यासीवा क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, निम्नलिखित में से कौन सा नारीवादी तर्क नहीं है? तो नारीवादी का जो तर्क नहीं है वो है नारीवादी का लक्ष्य पितृसत्ता को खंडित करना व मातृसत्ता समाज का स्थापना करना, ये उनका लक्ष्य नहीं है, बल्कि उनका लक्ष्य है कि सार्वजनिक व निजी क्षेत्र में महिला महिलाओं को सार्वजनिक सार्वजनिक क्षेत्र का विभाजन का प्रयोग महिलाओं को सार्वजनिक सहभागिता से वंचित नहीं करना, यानी उनको सार्वजनिक क्षेत्र में जो उनको वंचित किया जाता है वो ना करना। नारीवाद का लक्ष्य नारीवाद का लक्ष्य घरेलू श्रम के बीच विषम सेक्सुअल विभाजन विभाजन दरअसल महिलाओं को शोषण का स्रोत है, इसको कर, इसकी बात करते हैं वो। और पितृसत्तात्मक एक ऐसी संरचनात्मक प्रधान व्यवस्था है जो महिलाओं का नुकसानदेह है, तो इसकी बात करते हैं, लेकिन वो इसकी बात नहीं करते हैं कि वो मातृसत्तात्मक समाज की उनको स्थापना करनी है, इसकी बात वो नहीं करते हैं। बयासी क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, निम्नलिखित में से कौन सा तर्क राजनीतिक स्थायित्व के पक्ष में नहीं है? तो जो राजनीतिक स्थायित्व के पक्ष में नहीं है वो इस पर इसका आंसर है हमें राज्य का पालन करना चाहिए क्योंकि हम दूसरे से यह उम्मीद करते हैं कि वह ऐसा करे, तो ये इससे संबंधित नहीं है। तिरासी क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, निम्नलिखित में से कौन सी राज्य की आवश्यक विशेषताएं हैं? तो राज्य की आवश्यक विशेषता संप्रभुता है और राज्य के तीन चार अंग जो मुख्य तौर पे हैं वो याद रखें। पहला है राज्य का भूगोल, राज्य का भौगोलिक स्थिति, और उसके बाद सरकार राज्य की, फिर उसके बाद राज्य की संप्रभुता, जो संप्रभुता राज्य की होती है, और एक चीज़ और है उसके अंदर राज्य का भूगोल, सरकार, संप्रभुता और, और राज्य की जो जनता, तो संप्रभुता और भूगोल, वहाँ का भूगोल, संप्रभुता, भूगोल, जनता और सरकार, ये चार चीज़ें होती हैं जो राज्य की आवश्यक विशेषता होती है। चौरासीवां क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्लेटो के न्याय सिद्धांत की वास्तविक वर्णन करता है? तो न्याय जो सिद्धांत था उनका, उसका जो वर्णन करता है उसके लिए उन्होंने कहा था कि प्रत्येक न्याय के लिए प्रत्येक व्यक्ति द्वारा अपने कर्तव्य का निर्वहन करना ही न्याय है और किसी के कार्य में हस्तक्षेप न करना ही न्याय है।
अगला क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, निम्नलिखित में से कौन सा बौद्धिक आंदोलन प्रबोधन काल ज्ञानोदय इनलाइटनमेंट से जुड़ा सर्वाधिक महत्वपूर्ण अवयव है? तो ये जुड़ा हुआ इसके साथ है वो है विवेक और तार्किकता, रीजन एंड रैशनैलिटी के साथ जुड़ा हुआ है। राजनीतिक जीवन से जुड़े श्रमणिक परंपरा के अनुसार, तो राजनीतिक जीवन से जुड़े श्रमणिक परंपरा के अनुसार ब्राह्मणवादी विश्व ब्राह्मणवादी विश्व विचार का विकल्प प्रस्तुत करना इसका विकल्प है श्रमणिक पॉलिटिकल व्यू का। निम्नलिखित में से कौन से किसने कैच ऑल पार्टी मॉडल, तो ये catch all party catch all party model का याद रखें, ऑटो किसिंजर ने ये मॉडल दिया है कैच ऑल पार्टी मॉडल, और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा गया था अभी लास्ट ईयर दो हज़ार उन्नीस के एम ए एंट्रेंस के अंदर ही पूछा गया था और यूजीसी नेट के अंदर ही पूछा गया था कि किसने कैच ऑल पार्टी मॉडल दिया है, कैच ऑल पार्टी मॉडल माफ़ कीजिएगा मुझे, तो ये इससे जुड़े हुए हैं ऑटो किर्स्टाइमर। अट्ठासीवां क्वेश्चन जो किस प्रकार है, भारत और म्यांमार के बीच कालादान परियोजना परिवहन परियोजना किस चीज किस किस चीज़ के परिवहन प्रणाली पर जोर दिया गया है? तो जो इसके अंदर जोर दिया गया है सड़क के ऊपर भी जोड़ गया है, शिपिंग के ऊपर भी दिया गया है और अंतर्राज्य अंतराज अंतर्देशीय जल परिवहन पे भी जोर दिया गया है। तो इसका आंसर क्या था, वन थर्ड और फोर्थ। तो सड़क, शिपिंग और अंतर अंतर्देशीय जल परियोजना के ऊपर भारत और म्यांमार के बीच कालाधन परियोजना के ऊपर बल दिया गया। ये क्वेश्चन को देख लें क्योंकि ये पूछ सकते हैं दोबारा भी। भारत और जापान के द्विपक्षीय संबंध में हुए टू प्लस टू डायलॉग बैठक में दोनों ही देशों से कौन कौन से शामिल हैं? तो ये क्वेश्चन टू प्लस टू डायलॉग में निजी सचिव, विदेश निजी सचिव और रक्षा निजी सचिव इससे शामिल हैं। नब्बेवा क्वेश्चन जो किस प्रकार है, लोहिया के समाजवादी संघर्ष से जुड़ी चार सूत्रीय कार्यक्रम में अंग्रेजी हटाओ, जाति तोड़ो, दाम बांधो के साथ चौथा था हिमालय बचाओ। तो इसको एक बार देख लें, क्या पता फिर दोबारा पूछ लें इस क्वेश्चन को कि राम मनोहर लोहिया के जो चार सूत्रीय कार्यक्रम है उसके अंदर कौन कौन से शामिल हैं। तो पहला है अंग्रेजी हटाओ, दूसरा है जाति तोड़ो, तीसरा है दाम बांधो और चौथा है हिमालय को बचाओ। इक्यानवेवा क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, मनुस्मृति से संचित है, मनुस्मृति में संचित है, मनुस्मृति में संचित जो है ऐसी संहिता जिसमें जाति के आधार पर समाज में स्त्रीकरण को दर्शाया गया है, यह मनुस्मृति में संचित है। भारत और श्रीलंका के बीच तेरहवां संशोधन विवादों विवादों के केंद्र में है, यह तेरहवां संशोधन के द्वारा, तो जो तेरहवां संशोधन वो संबंधित है प्रांतीय परिषद की स्थापना का उल्लेख किया गया तेरहवें संविधान संशोधन में, तो ये इससे संबंधित है। तिरानवे क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, महाभारत एक राजनीतिक कृति मानी जाती है क्योंकि महाभारत एक राजनीतिक कृति मानी जाती है क्योंकि इसने राजनीतिक यह राजनीतिक शक्ति की प्रकृति से जुड़े दुविधा को प्रस्तुत करती है। ये डिलीमा जो है राजनीति पॉलिटिक्स के अंदर इससे संबंधित जो आ, उसको प्रस्तुत करने का काम करता है महाभारत, तो इसलिए राजनीतिक कृति के साथ मानी जाती है।
सभ्यताओं का टकराव, क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन तथा नई विश्व व्यवस्था के माध्यम से उत्तर शीत युद्ध काल में किससे वैचारिक शिफ्ट का अनुमान लगाया गया है? तो ये लगाया गया है राजनीतिक विचारधारा से संस्कृति की और धर्म की ओर शिफ्ट का अनुमान लगाया गया है। The clash of civilization Francis Fukuyama इसके साथ जुड़े हुए हैं। उन्होंने बताया था कि अब जो क्लैश जो विश्व स्तर पर होगा वो अब आइडियोलॉजी के आधार पर ना रहकर सांस्कृतिक और धर्म के आधार पर होगा। एक पंचानवे क्वेश्चन जो किस प्रकार है, हिंदू महासागरीय रिम एसोसिएशन AORA का प्रमुख उद्देश्य है। तो AOR का प्रमुख उद्देश्य ये तीनों ही है, हिंद महासागरीय रिम क्षेत्र पर सामाजिक विकास, प्राइवेसी से सुरक्षा व संरक्षण को प्रोत्साहन और व्यापार प्रोत्साहन। तो ऐसे चीज़ याद रखें, सरकार अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो वो अपना अपने बारे में अच्छी अच्छी चीज़ें बताएंगे। अगर आपको कहीं भी नेगेटिव चीज़ दिखाएं तो उसको समझ लें वो नहीं होगा, जो पॉजिटिव चीज़ होती है वही चीज़ होती है ऐसे क्वेश्चनों के अंदर आंसर। छियानवेवा क्वेश्चन जो किस प्रकार है, भारतीय संदर्भ में प्रमुख विशाखा दिशा निर्देश किससे संबंधित है? तो विशाखा दिशा निर्देश जुड़ा हुआ है कार्यस्थल पर शारीरिक उत्पीड़न से महिलाओं का संरक्षण। और ये आदेश दिया गया था जितने प्राइवेट ऑफिस हैं या सरकारी ऑफिस हैं, सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया था उनके लिए, महिलाओं के लिए इसके अंदर एक शिकायत का मैकेनिज्म होगा और उनकी शिकायतों को सुना जाएगा उस किसी भी ऑफिस के अंदर। विशाखा गाइडलाइन इससे संबंधित है। द सिविक कल्चर, तो civic culture Gabriel Almond and Sidney Verba इसके साथ जुड़े हुए हैं। स्ट्रक्चरल स्ट्रक्चरल फंक्शन ऑफ के साथ जुड़ा हुआ है गैब्रियल आलमंड व सिडनी वर्बा, और इनकी बुक द सिविक कल्चर को याद रखें। State anarchy state and utopia, anarchy state and utopia ने लिखी है बुक, नॉजिक के द्वारा लिखी गई बुक है ये, नॉजिक ने लिखी थी anarchy state and utopia book. अगला क्वेश्चन जो कि निन्यानवे इस प्रकार है, निम्नलिखित में से किस लेखक के लेख को उत्तेजक शीर्षक एंटी सेकुलरिज्म मैनिफेस्टो है? तो जो एंटी सेकुलरिज्म मैनिफेस्टो जो इनका शीर्षक है वो आशीष नंदी की बुक है, इससे संबंधित। और जो लास्ट क्वेश्चन है अपना सोवा द डिस्कोर्स ऑन कॉलोनियलिज्म के लेखक कौन है? तो द डिस्कोर्स ऑन कॉलोनियलिज्म के लेखक है आमे सीजर। तो ये एक छोटी सी वीडियो थी, <laughs> माफ़ कीजिएगा थोड़ी बड़ी वीडियो हो गई है। तो ये तो ये वीडियो संबंधित थी यूजीसी नेट जो 2018 के अंदर एमए एंट्रेंस politicalscience का हुआ था, इससे संबंधित वीडियो थी। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। कई बार मैं थोड़ा थक भी गया इस वीडियो के अंदर, काफ़ी लंबी हो गई वीडियो, तो आपको उम्मीद करता हूँ अच्छी लगी होगी। अगर कुछ कमी रह गई तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, मैं आने वाली वीडियो के अंदर उसको सुधारने का जरूर कोशिश करूँगा। आपने मेरी वीडियो को देखा, इसके लिए तहे दिल से आपका धन्यवाद। अपना नाम रोशन कीजिए, अपने परिवार का नाम रोशन कीजिए और अपने देश का नाम रोशन कीजिए। इसी उम्मीद के साथ thank you so much for watching my video. दिल से धन्यवाद आप सभी का।